Hello YouTube family, a very good morning. सुबह के नौ बज रहे हैं और आज हमें जाना है बहुत ही स्पेशल जगह। तो मैंने फटाफट जो है नाश्ता तैयार कर लिया। आज नाश्ते में छोला चावल है। आप सभी को बताया कि जैसे मैंने कल बनाया था छोले और कुलचे, तो यहाँ पर मैंने बना लिया है चावल फ्रेश और साथ में कल के छोले थे, तो बस वही खाएंगे हम सब लोग नाश्ते में छोला चावल। उसके बाद फिर हम रेडी होंगे और हम जाएंगे। तो यहाँ पर मैं खा रही थी छोला चावल और साथ में कल के जो नान बचे थे ना वो भी थे, क्योंकि कहीं भी हम जाते हैं खा के ही जाते हैं। तो अब मैं रेडी होना स्टार्ट कर दिया है, सबको नाश्ता करा दिया है। प्रॉपर तरह से नाश्ता आप करके जाओ ना तो बेस्ट रहता है, घर से आप कहीं भी जाओ। तो उधर वाले हस्बैंड तैयार हो रहे हैं और इधर तेजस। तो फटाफट मैंने जो है सॉक्स पहन लिया है क्योंकि सर्दी बहुत हो रही है, बारिश भी हुई है लखनऊ में हल्की हल्की, तो सर्दी थी, तो मैंने ब्लेज़र डाला है। तो आप जानते हो इतनी सर्दी हो रही है और मेरी तबीयत भी बिल्कुल नहीं सही है। और हस्बैंड रेडी हो चुके हैं, बस उनको जैकेट डालना है और इस साइड तैयार हो रहे हैं तेजस। तेजस को भी खाली जैकेट डालना है। सब लोग ऑलमोस्ट तैयार हो चुके थे, मेरे ख्याल से ग्यारह बज रहा होगा। हाँ ग्यारह बज रहा होगा। तो ग्यारह बजे जो है मार्केट खुल जाती है लखनऊ में सर्दियों के समय। वैसे खुल तो जाती है नौ ही बजे, मगर ग्यारह बजे ज़्यादा सही रहता है, तो अच्छी तरह से प्रॉपर खुल जाती हैं। तो चलिए चलते हैं।
हम लोग आए हुए हैं अमीनाबाद और Shopping करने थोड़ी सी, क्योंकि घर में फंक्शन है। तो चलिए।
तो जैसे मैंने आप सबको बताया कि घर में फंक्शन है और उसके व्लॉग्स आपको अच्छे अच्छे मिलने वाले हैं, तो जो भी होगा सब मैं शेयर करूंगी। और यहाँ पर मैं आई थी तेजस के लिए सूट देखने, तो मैं बहुत देर से कई शॉपों पे गई, वहाँ पर कहीं भी नहीं मिला। यहाँ पर भी आई, यहाँ पर तो इन्होंने बहुत अच्छी कलेक्शन रखा था, मगर जिस तरह का मुझे चाहिए था वो नहीं मिल पा रहा था। इनके पास जयपुरिया भी था, ब्लेज़र भी था, मगर मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। मुझे सब चीज़ कॉमन लग रही थी क्योंकि तेजस के पास तीन चार सूट हैं ऑलरेडी, तो वो छोटे हो चुके हैं, मगर सभी पैटर्न मुझे पुराने लग रहे थे। इन्होंने काफ़ी मतलब कि दिखाए पैटर्न, मगर मुझे समझ में नहीं आया। फिर यहाँ पर इंडो वेस्टर्न ड्रेस दिखाई थी तेजस के लिए, वो भी ऑलरेडी तेजस के पास थी। जैसे ये दिखा रहे थे वैसे ही ये जो थी तेजस के पास ब्लू कलर की है, और मैंने शायद शेयर किया भी है बर्थडे वाले व्लॉग में तेजस के। तो ये देखिए, ये है शेरवानी। अब हम वही कह रहे थे तेजस बिल्कुल नवाब लग रहे हो लखनऊ के, मगर मुझे ये ड्रेस बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रही थी। तो फिर हम लोग इस शॉप से निकल गए, दूसरी शॉप पे गए, अमीनाबाद में ही हमने लिया था, तो बहुत बड़ा कलेक्शन था <clears throat> वहाँ से लिया था।
तो डिसाइड कर लिया हम लोग ने कि तेजस के लिए क्या लेना है और क्या नहीं लेना है। तो मैं भी अपने लिए ड्रेस देखने गई थी, मुझे कोई भी ड्रेस समझ में नहीं आ रही थी क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी ड्रेस थी। तो मैंने कहा फ़ालतू में क्या खर्चा करना। और यहाँ पर आ गई हूँ मैं अपने लिए सैंडल लेने, जो चीज़ मेरे पास नहीं थी वो ले ली। तो मुझे ये सैंडल इतनी पसंद आई, इतनी पसंद आई थी, वाकई में कई सैंडल्स थी मुझे नहीं समझ में आ रही थी, तो मैंने ये सैंडल परचेज़ कर ली थी। तो फिर आ गए हैं हम लोग घर। घर में आते ही साथ ही लग गई थी भूख, तो यहाँ पर बाहर से हम लोग छोले भटूरे लेके आए थे। तो सब लोग खा चुके थे, खाली मैं ही बची थी खाने को क्योंकि मैं चाय बना रही थी किचन में। दो दिन से मेरी तबीयत बिल्कुल भी नहीं सही थी और मैं बहुत ज़्यादा परेशान थी क्योंकि सांस फूल रही है, तो इसी वजह से फिर भी मुझे शॉपिंग करने जाना पड़ा क्योंकि अगर मैं नहीं जाती ना तो ये काम पेंडिंग रह जाता, मुझे मालूम था, तो बहुत ज़रूरी था। तो यहाँ पर मैंने जो है कल मशीन लगाई थी मॉर्निंग में और आज जाकर कपड़े सूखे हैं क्योंकि कल शाम को बारिश हो गई थी, तो इस वजह से जो है कपड़े नहीं सूख पाए थे, तो अभी सूखे हैं। तो वैसे भी मशीन के कपड़े बहुत जल्दी सूख जाते हैं, अगर आप पंखे में भी डाल दो ना रूम में तो आराम से सूख जाते हैं। तो बस मैंने उनको फ़ोल्ड करके रख दिया है और इवनिंग का टाइम है, तेजस के सर आए हुए हैं तो उनके लिए चाय निकाल रही हूँ। फिर जैसे ही मैंने कपड़े छत से उतारे ना तो आपको बताऊँ बारिश स्टार्ट हो गई और खूब ठंडा मौसम हो गया, काफ़ी ठंडा मौसम हो चुका है लखनऊ में बारिश की वजह से। भाई जो लोग लखनऊ में रहते हैं उनको ज़रूर पता होगा, अच्छा खासा ठंडा मौसम हो गया। या तो मैं घर में रहती हूँ इस वजह से मुझे ऐसा लगता है कि ज़्यादा ठंडा हो गया, नहीं तो जो लोग बाहर निकलते हैं ऑफिस जाते हैं शायद उनको नहीं लगता होगा, मगर मुझे बहुत ठंडा लगता है। तो फटाफट मैंने चाय दे दी है और यहाँ पर आ गई हूँ डिनर की तैयारी करने। तो सिंपल सा इजी सा मेथी की तहरी बना रही हूँ। इसकी रेसिपी ऑलरेडी मैंने शेयर कर दी थी बहुत पहले और ये सर्दियों में बहुत अच्छी होती है और इंस्टेंट बनती है, ये नुकसान भी नहीं करती है और आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है सर्दियों में। खांसी जुकाम भी इससे ठीक होता है। तो मेरी तबीयत नहीं सही थी इसलिए मैंने मेथी की खिचड़ी बनाई है। मेथी की सब्ज़ी भी होती है, वो भी मैं किसी दिन शेयर करूँगी आप सबसे के साथ, अगर आप लोग चाहोगे। तो यहाँ पर फटाफट मैंने जो है मेथी की तहरी बनाना स्टार्ट कर दिया है। सिंपल और इजी तरीके से, और खाने में उतनी ही टेस्टी यमी लगती है, आपको क्या बताऊँ, कलरफुल लगती है, टेस्टी लगती है, बहुत अच्छी लगती है। भाई हमारे यहाँ सबको पसंद है, जब भी मैं बनाती हूँ सब बहुत मन से खाते हैं, पता ही नहीं चलता है कि आपने मेथी इसमें ऐड की है। आप यकीन मानो ऐसी ट्रिक बताऊँगी कि आपकी मेथी की खिचड़ी तहरी जो भी है वो कभी भी कड़वाएगी नहीं, आप यकीन मानो।
तो फटाफट मैंने जो है तहरी चढ़ा दी है और कुकर के ढक्कन में पता नहीं क्या था, कुछ लगा हुआ था तो मैंने उसको वॉश करके फिर से अच्छी तरह से कुकर पे लगा दिया है कैप उसका। चलिए खाना खाते हैं। तो ये है हमारी मेथी की खिचड़ी। आप कलर देख सकते हो, टेक्सचर देख सकते हो, बहुत अच्छा लगता है, बहुत स्वादिष्ट होती है। वाकई में मैंने एक क्लिप और ली थी तो वो पता नहीं कहाँ चली गई है। तो यहाँ पर मैंने निकाली है चाय रात की, क्योंकि रात में जो है सब लोग चाय पीकर ही सोते हैं, खासकर मेरे हस्बैंड, हम और मेरे हस्बैंड अदरक वाली चाय पीते हैं। और इस समय तबीयत नहीं सही है तो मुझे चाय बहुत अच्छी लग रही है, आपको क्या बताऊँ। तो ये था मेरा आज का दिन और ये मेरी छोटी सी लाइफ की अपडेट थी। I hope आज का व्लॉग आपको समझ में आया होगा। बाय।